Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ संध्या और मैं आज आपके लिए फिर एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हमारी रेसिपी का नाम है Nutrela vegetable pulao. आपको यदि हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। चलिए तो हम अपने Pulao की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। ये हमने एक कप चावल लिया है जिसे 20 मिनट के लिए हमने पानी में भिगो कर रख दिया था। और ये सोया चंक है, इनको भी हमने आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया है। ये आधा कप मटर है, एक बड़ा प्याज, शिमला मिर्च, गाजर और कुछ ब्रोकली के फूल। एक बर्तन लेंगे, उसमें यहाँ हमने दो गिलास पानी डाला है। इसमें हम अपनी मटर को डाल देते हैं। दो मिनट के लिए मटर को हल्का सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। हमारी मटर सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें जो हमने चावल भिगो कर रखा था उसको हम डाल देंगे। एक बार मिला लेते हैं। ढक कर चावल को सॉफ्ट होने तक हम पकाएंगे। हमारा चावल 80% तक पक चुका है। अब हम इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारा चावल पक गया है। इतना ही हम चावल को पकाएंगे। हमने चावल का एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है। इधर एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक चम्मच हम ऑयल डालेंगे,
आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। जब अदरक लहसुन का पेस्ट भुन जाएगा
तब हम इसमें प्याज को डाल देंगे।
एक मिनट के लिए प्याज को चलाते हुए भूनेंगे।
अब इसमें हम अपनी सारी सब्जियों को डाल देंगे। सब्जियों को भी प्याज के साथ एक मिनट के लिए हम भून लेते हैं। अब इसमें हमने सात आठ बीन्स डाली हैं और जो सोया चंक हमने भिगो कर रखा था उसको भी धुलकर पानी निचोड़कर अच्छे से सब्जियों में मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए चलाते हुए भूनेंगे।
यहाँ पर एक चम्मच हमने शेजवान चटनी डाली है। और एक चम्मच सोया सॉस। और एक ही चम्मच हमने विनेगर डाला है। और एक चम्मच हमने इसमें पिसी हुई काली मिर्च भी मिला दी है। सभी सॉसेस को सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ढककर एक मिनट के लिए सब्जियों को पका लेंगे। अब जो हमने चावल बॉईल करके रखे थे, उनको भी हम अपनी सब्जियों में मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप स्वाद के अनुसार ही डालिए। चलाते हुए सब्जियों और चावल में नमक को मिक्स करेंगे। लीजिए, हमारा वेजिटेबल Nutrela pulao बनकर तैयार है। ये Pulao बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और हाँ, एक बार घर पर बनाकर ट्राई ज़रूर करिएगा। Thank you.